वेल, दोस्तों mirrorless cameras का क्रेज काफी ज्यादा बढ़ता जा रहा है और क्यों ना हो इनकी light weight design, superior image quality और वर्सेटिलिटी features इन्हें और भी ज्यादा फेवरेट बना रही है। वेल, दोस्तों अब तक मैंने mirrorless cameras पे ढेर सारी वीडियोस बनाई हैं एंड आज की इस वीडियो में हम आपको इंडिया के टॉप फाइव बेस्ट ऐसे mirrorless camera बताने वाले हैं जो कि आपको टू लाख रुपीस तक की प्राइस रेंज में ऑनलाइन मार्केट में देखने को मिल जाएंगे। ट्रस्ट मी, इस प्राइस रेंज में इनसे best mirrorless cameras आपको और कहीं नहीं मिलेंगे। हमने काफी डीपली research के बाद इन कैमराज को इस लिस्ट में लिया है। सभी के सभी हाई एंड ब्रांड के साथ में four K recording sixty F P S, ten eighty P one twenty F P S, इसके अलावा superior image quality, fast auto focus, excellent low light performance, four K recording and कुछ कैमरास तो ऐसे भी हैं जो कि आपको सिक्स के रिकॉर्डिंग का भी सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं। इसके अलावा और भी कई सारे एडवांस features यहाँ पे आपको देखने को मिल जाते हैं। बाकी एक बात मैं आपको बता दूं, आपकी नीड क्या है ये आपको अच्छे से पता है, तो आप ऑनलाइन पहले कैमरा बॉडी लें एंड उसके बाद अपनी नीड के अकॉर्डिंग लेंसेज सेलेक्ट करें। लाइक आपको डेडिकेटेड photography करनी है then उसके लिए अलग लेंस की रिक्वायरमेंट होती है एंड आपको वीडियोग्राफी करनी है उसके लिए अलग लेंसेज आते हैं। हालांकि इस लिस्ट में मैंने ऑलमोस्ट विद लेंस वाले कैमराज लिए हैं जो कि काफी अच्छी quality आपको प्रोवाइड करते हैं। बाकी की बात वीडियो में करते हैं, सो वीडियो में अंत तक बने रहिए। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो गाइस सब्सक्राइब कर दीजिए। यहाँ पे आपको ऐसी ही ढेर सारी वीडियोस देखने को मिल जाएगी। वन मोर थिंग, अगर आप इन mirrorless cameras को परचेज करना चाहे तो आपको लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहां से जाके आप इन्हें इजीली चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Well at number fifth position पर आने वाला mirrorless camera आपको सोनी की तरफ से Sony Alpha sixty seven hundred M देखने को मिलता है। अभी गाइस बता दूं, ये स्पेशली उन लोग के लिए है जिनका बजट अराउंड 1.5 लाख रुपीस तक का है एंड इस प्राइस रेंज में उनको डेडिकेटेड वीडियोग्राफी के लिए कोई अच्छा सा हाइब्रिड कैमरा लेना है, लाइक उन्हें वेडिंग के साथ साथ YouTube content creating, table mount videos, vlogging and और भी कई different different multipurpose video shooting करनी है, then वो लोग इसे डेफिनेटली कंसिडर कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि ये photography के लिए सही नहीं है, बट ज्यादा बेटर ये वीडियोग्राफी के लिए बना है। सबसे बड़ी बात, ये कैमरा 4K recording 60 FPS आपको प्रोवाइड करता है, जो कि इस प्राइस रेंज में काफी बड़ी बात है। बाकी डिजाइन आप देख ही सकते हैं, अच्छे खासे हैंड ग्रिप के साथ में अपर साइड में यहाँ पे आपको कई सारे dial controls, on off switch, electronic view finder and जो इसका ऑल ओवर बिल्ड है वो यहाँ पे आपको प्लास्टिक मटेरियल का देखने को मिल जाता है, जो कि काफी रगेड एंड टफ है। features की बात करें तो यहाँ पे आपको APS-C sensor देखने को मिल जाता है, जो कि 26 मेगापिक्सल।
के साथ में आता है। लाइक काफी स्मूथ फुटेजेस यहाँ पे आपको मिलती है। इसके अलावा इनोवेटिव एआई प्रोसेसिंग यूनिट जिसमें आपको auto focus, eye tracking, inbuilt image stabilization, active mode, wide dynamic range, diverse shooting, consistently accurate exposure, wider subject recognition जैसे और भी ढेर सारे features यहाँ पे आपको इस कैमरे में देखने को मिलते हैं। इसके अलावा आईएसओ यहाँ पे आपको 100 से लेकर 32,000 तक देखने को मिल जाता है, जो कि इसकी प्राइस रेंज के हिसाब से काफी बढ़िया एंड सफिशिएंट है। इसके अलावा लेंस की बात करें तो मैंने यहाँ पे 18 टू 135 mm का जूम लेंस लिया है, जो कि एक पावर जूम लेंस है। मतलब सिंगल बटन से आप इसे zoom in and zoom out कर सकते हैं। बाकी लेंस आप अपनी नीड के अकॉर्डिंग ले। अब बात करें इसकी प्राइस की तो ये आपको without kit lens one lakh thirty thousand rupees तक की प्राइस रेंज में देखने को मिलता है एंड विद किट लेंस ये आपको one lakh sixty thousand rupees तक की प्राइस रेंज में अमेज़न पे देखने को मिल जाएगा। सो गाइस, अगर आपको एक अच्छा सा हाइब्रिड कैमरा लेना है एंड आपका 1.5 लाख रुपीस के आसपास बजट है then definitely check out this one. ये आपके लिए काफी बेस्ट ऑप्शन हो सकता है। लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रखी है, वहां से जाके आप इसे इजीली चेकआउट कर सकते हैं। So here comes the fourth one, जो कि कैनन की तरफ से EOS R6 Mark II देखने को मिलता है। ये भी 2 लाख रुपीस की प्राइस रेंज में काफी बढ़िया हाई एंड mirrorless camera है। यहाँ पे आपको होने को 24.2 मेगापिक्सल का सेंसर देखने को मिल जाता है, जो कि एक फुल फ्रेम सीमोस सेंसर है। इसके अलावा इमेज प्रोसेसर यहाँ पे आपको डिजिक एक्स देखने को मिलता है, जो कि काफी ज्यादा वाइब्रेंट कलर्स के साथ में आपको फुटेजेस प्रोवाइड करता है। लाइक आपने पहले भी कैनन की काफी तारीफ सुनी होगी, इनका जो कलर करेक्शन है वो काफी बढ़िया है। इसके अलावा शूटिंग स्पीड यहाँ पे आपको 40 फ्रेम पर सेकंड देखने को मिल जाती है। आईएसओ रेंज 100 से लेकर 1,02,400 देखने को मिलती है, जो कि काफी बढ़िया है। इसके अलावा वीडियो की बात करें तो ये कैमरा 4K रिकॉर्डिंग 30 FPS, 1080p 60 FPS and slow motion में 4K रिकॉर्डिंग 60 FPS भी ये सपोर्ट करता है। इसके अलावा ज्यादा बेटर ये Photography के लिए है। लाइक इससे आप वेडिंग्स के साथ साथ wild life photography, outdoor, indoor सभी तरह की Photography काफी अच्छे से कर सकते हैं। लेंस की बात करें तो ये आपको फिलहाल R F twenty four to one hundred five M M के लेंस के साथ में मिलता है, बट आपकी नीड क्या है वो हमको नहीं पता, सो आप लेंस अपनी नीड के अकॉर्डिंग परचेज करें। प्राइस की बात करें तो ये आपको फिलहाल with lens two lakh twenty one thousand rupees तक की प्राइस रेंज में मिल रहा है। बाकी विदाउट किट लेंस ये आपको 1.7 या फिर 1.8 लाख रुपीस तक की प्राइस रेंज में मिल सकता है। सो इसकी भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहां से जाके आप इसे इजीली चेकआउट कर सकते हैं। अभी गाइस नंबर थर्ड पोजीशन पे आने वाला कैमरा फ्यूजी लवर्स के लिए होने वाला है। लाइक जिनको फ्यूजी फिल्म के कैमरास काफी ज्यादा पसंद है उनके लिए बेस्ट ऑप्शन हो सकता है। मैं बात कर रहा हूँ फ्यूजी फिल्म की तरफ से आने वाला X T five, जो कि 2 लाख रुपीस तक की प्राइस रेंज में Photography के साथ साथ वीडियोग्राफी के लिए एक परफेक्ट चॉइस हो सकता है। सबसे पहले आप इसके डिजाइन देखिए, यहाँ पे आपको रेट्रो स्टाइल डिजाइन देखने को मिल जाती है। लाइक जो फ्यूजी फिल्म के ओल्ड कैमराज आते थे उसी डिजाइन में ये आज भी मैन्युफैक्चर करता है एंड ये लुक लोगों को काफी ज्यादा पसंद आता है। इसके आपको दो कलर ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं, एक आता है ऑल ब्लैक एंड दूसरा यहाँ पे आपको सिल्वर के साथ में ब्लैक कॉम्बिनेशन देखने को मिलता है। टोटली इसका फ्रेम आपको मेटल बिल्ड में देखने को मिलता है। इसके अलावा अपर साइड में आप देख सकते हैं कई सारे manual button controls, electronic view finder, on off switch, shutter speed and कई सारे फंक्शन बटन्स यहाँ पे आपको देखने को मिल जाते हैं। बाकी ये कैमरा आपको 40 मेगापिक्सल APS-C सेंसर के साथ में देखने को मिलता है, जो कि high resolution video footages and images आपको प्रोवाइड करता है। ये कैमरा 6K रिकॉर्डिंग भी सपोर्ट करता है, जो कि हमारी इस लिस्ट में और कोई भी कैमरा 6K रिकॉर्डिंग नहीं करता। इसके अलावा इसी के साथ साथ यहाँ पे आपको 4K 60 FPS and full HD यहाँ पे आपको 240 FPS तक देखने को मिलता है, जो कि 2 लाख रुपीज तक की प्राइस रेंज के हिसाब से काफी बढ़िया है। एक ड्रॉबैक मेरे को यहाँ पे इसका लगा, यहाँ पे आपको फुल्ली टिल्टेबल स्क्रीन नहीं मिलती, लाइक जिनको व्लॉगिंग वगैरह या फिर टेबल माउंट वीडियोस या फिर यूट्यूब के लिए वीडियोस वगैरह बनाने हैं उनके लिए इसकी स्क्रीन को देखते हुए परफेक्ट नहीं हो सकता। उसके लिए आपको अलग से कैमरा मॉनिटर माउंट करना होगा। मतलब इसे डेडिकेटेड फ्यूजी फिल्म लवर्स के लिए बनाया गया है, जो कि पहले से फ्यूजी फिल्म के कैमराज यूज करते हैं एंड उनको इसी स्टाइल का कैमरा लेना है, देन वो लोग इसे डेफिनेटली कंसिडर कर सकते हैं। अभी फिलहाल यहाँ पे आपको lens X F sixteen to eighty M M तक का देखने को मिलता है। अब बात करें इसकी प्राइस की, तो ये आपको फिलहाल टू लाख सिक्स थाउजेंड रुपीज तक की प्राइस रेंज में अमेज़न पे देखने को मिल रहा है। कभी कभी इसकी प्राइस फ्लक्चुएट होती रहती है, इस बात का आप ध्यान रखें। बाकी आपकी नीड क्या है ये आपको अच्छे से पता है, लेंस आप अपनी नीड के अकॉर्डिंग परचेज करें। सो लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रखी है, वहां से जाके आप इसे इजीली चेकआउट कर सकते हैं। Now moving on second position, जो कि निकॉन की तरफ से Nikon Z seven mark two देखने को मिलता है। ये भी 2 लाख रुपीज तक की प्राइस रेंज में काफी बढ़िया हाइब्रिड mirrorless camera है। यहाँ पे आपको 45.7 मेगापिक्सल का सेंसर देखने को मिल जाता है, जो कि काफी हाई क्वालिटी रिजोल्यूशन के साथ में वीडियोस एंड इमेजेस आपको प्रोवाइड करता है। ये कैमरा जेड माउंट लेंसेज के साथ में आता है। बाकी डिजाइन आप देख सकते हैं, अच्छे खासे डीप हैंड ग्रिप के साथ में कई सारे यहाँ पे आपको dial controls, tiltable LCD touch screen, electronic view finder, ISO, shutter speed, menu dial buttons जैसे और भी कई सारे फंक्शंस यहाँ पे आपको देखने को मिल जाते हैं। इसके अलावा कनेक्टिविटी में यहाँ पे आपको वाईफाई, ब्लूटूथ, एनएफसी जैसी सभी तरह की कनेक्टिविटी ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। बाकी वीडियो की बात करें तो ये कैमरा 4K रिकॉर्डिंग 30 FPS and 1080p 60 FPS तक सपोर्ट करता है। होने को और भी कई सारे फीचर्स मैं आपको बता सकता हूँ, बट वीडियो ज्यादा लंबी हो सकती है। इतना मैं आपको कह सकता हूँ, इसे आप चाहे वीडियोग्राफी के लिए ले या फिर फोटोग्राफी के लिए, दोनों के लिए ये काफी बढ़िया ऑप्शन आपके लिए हो सकता है। प्राइस इसकी फिलहाल without kit lens two lakh ten thousand rupees तक की प्राइस रेंज में अमेज़न पे देखने को मिल रहा है। अगेन मैं आपको बता दूं, किट लेंस आप अपनी नीड के अकॉर्डिंग परचेज करें। बाकी इसकी भी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रखी है, वहां से जाके आप इसे इजीली चेकआउट कर सकते हैं। So guys last number one position पे आने वाला mirrorless camera आपको अगेन सोनी की तरफ से Sony Alpha seven R three देखने को मिलता है। अभी गाइस बता दूं टू लाख रुपीज तक की प्राइस रेंज में ये आपको विद किट लेंस पड़ सकता है। लाइक विदाउट किट लेंस इसकी price one lakh seventy thousand rupees हो रखी है, but thirty to thirty five thousand या फिर फोर्टी थाउजेंड तक का किट लेंस आप इसमें और ऐड करते हैं तो ये आपको टू लाख रुपीज तक की प्राइस रेंज में काफी बढ़िया वैल्यू प्रोवाइड कर सकता है। यहाँ पे आपको फुल फ्रेम 42.4 मेगापिक्सल का एक्समोर आर सीमो सेंसर देखने को मिल जाता है, जो कि ट्रस्ट मी काफी हाई क्वालिटी रिजोल्यूशन के साथ में आपको इमेजेस एंड वीडियोस वगैरह प्रोवाइड करता है। टू लाख रुपीज तक की प्राइस रेंज पे ये काफी बढ़िया हाइब्रिड कैमरा है। आईएसओ यहाँ पे आपको 100 से लेकर 32,000 तक की देखने को मिलती है। इसके अलावा 14 bit raw format, real time eye auto focus, inbuilt 5 axis image stabilization जो कि काफी स्मूथ वीडियोस आपको प्रोवाइड करता है। इसके अलावा instant sharing VI technology, WiFi, NFC, different dimension of resolution, enhance flash capability, wide range 54 native mirrorless lenses and और भी ढेर सारे फीचर्स यहाँ पे आपको साथ में देखने को मिलते हैं। डिजाइन आप देख ही सकते हैं। डीप हैंड ग्रिप के साथ में कई सारे dial controls, electronic view finder, mini HDMI, 3.5 mm jack and और भी कई सारे कनेक्टिविटी ऑप्शंस यहाँ पे आपको देखने को मिल जाते हैं। बाकी ये एक फुल फ्रेम mirrorless camera है तो यहाँ पे 4K रिकॉर्डिंग 60 FPS का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। इसके अलावा 1080p 120 FPS तक सपोर्ट करता है। बाकी जो LCD स्क्रीन यहाँ पे आपको देखने को मिलती है वो फुल्ली टिल्टेबल है, लाइक आप उसे right and left, up and down almost सभी डायरेक्शन में आप इसे टिल्ट कर सकते हैं। सो ओवरऑल ये कैमरा टू लाख रुपीस तक की प्राइस रेंज में कंप्लीट विद लेंस के साथ में आता है, जिसे आप weddings, indoor and outdoor, table mount videos, vlogging, YouTube सभी मल्टीपर्पज यूजेस के लिए यूज में ले सकते हैं। सो गाइज ये थे वो 5 best mirrorless cameras जो कि इंडिया के सबसे best mirrorless cameras है। ट्रस्ट मी काफी डीपली रिसर्च के बाद इन्हें इस लिस्ट में लिया गया है। ऐसा नहीं है कि लिस्ट में मैंने और mirrorless cameras बताए हैं वो अच्छे नहीं हैं, वो भी अपनी अपनी प्राइस एंड फीचर्स के हिसाब से बेस्ट है। किसी को डेडिकेटेड फोटोग्राफी के लिए कैमरा चाहिए देन वो EOS R6 Mark II की तरफ जा सकते हैं या फिर Nikon Z7 Mark II भी ले सकते हैं। इसके अलावा हाइब्रिड ऑप्शन में सबसे best Sony Alpha 7R3, Fujifilm X-T5 and Sony Alpha 6700M देखने को मिलता है। ये हाइब्रिड कैमरास में बेस्ट ऑप्शन है। आपका बजट कम हो देन आप Sony Alpha 6700M की तरफ जा सकते हैं। ये आपको 1.5 लाख रुपीस तक की प्राइस रेंज में complete with power zoom lens के साथ में देखने को मिलता है। बाकी बजट ज्यादा हो तो आप 7R3 and Fujifilm X-T5 की तरफ जा सकते हैं। मैंने सभी की बेस्ट बाय लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रखी है, वहां से जाके आप इन्हें इजीली चेकआउट कर सकते हैं। बाकी गाइस आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी नई वीडियो में ऐसे ही किसी नए टॉपिक के साथ में।